Study IQ IAS अब तयारी हुई अफोर्डबल जैसा कि आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी एजिप्ट में है और आज ही एजिप्ट से वापस आए है तो ऐसा क्या-क्या हुआ बेट्वीन इंडिया-ईजिप्ट रिलेशन्स उसका पूरी तरीके से विश्लेशन करेंगे इस रिडियो में तो जैसा आप देख पा रहे है तो ये विजट देखा जाए तो बहुत कामयाब रहा कैसे कामयाब रहा और क्या-क्या चीज़े साइन हुई है इस पे चर्चा करेंगे पर मैं पहले आपको ये बता दू की ज़रूर सबस्ट्राइब करें मेरे टेलेग्राम हैंडल आयूश सांगी जाएस अकाडमी के ओपर यहाँ पर आपको सारी पीडियेफ्स मिनेंगी जो मैं रेव्यूज करता हूँ रेकॉर्ड करने के लिए सारे टॉपिक्स की पीडियेफ प्लस बहुत बढ़िया वैल्यू अड़िट कॉंटेंट तीनों प्लाटफोंस पर आपको अपलब्ध होगा इंस्टा, ट्विटर और टेलेग्राम के ओपर तो प्रधानमंत्री मोदी जो है जब से प्रधानमंत्री बने है तब से इस बार तक पहली बार ऐसा हुआ है कि एजब्ट गए है इससे पहले 1997 में स्टेट विजट हुई थी तो जैसा आप देख सकते हैं इस प्रधानमंत्री बनने के बाद एजब्ट के जो प्रेज़िन्ट है इनका नाम है अब्दल फता अल्सीसी इनके साथ कई सारी चीज़ें ऐसी थी जो पाइपलाइन में थी और इस बार डिसाइड होई है इस साल के गरतंत्र दिवस पे ये चीफ गेस्ट की तरह आये थे उन्हें रिटर्ण में इन्वाइट करा तो मोदी जी ने रिसीप्रोकेट करा जाकर सिंस 1997 तो स्टेट विसिट कहा जाता है और स्टेट विसिट में मोदी जी को रिशीब किया गया वहां के प्रधानमंत利 दुवारा जिनका नाम है मुस्तफा मद्बूली तो मुस्तफा मद्बूली सहाब खुद पहुचे थे मोदी जी का स्वागत करने के लिए एरपोर्ट के ओपर जब मोदी जी यूएस से वापसी में एजिप्ट लैंड करे तो ऐसा क्या क्या हुआ उनके वहाँ पर लैंड करते ही उनको guard of honor से नावाजा गया या guard of honor से उनका welcome करा गया upon his arrival and there was a ceremonial welcome. ये बहुत prestigious जाती है guard of honor से जब किसी का भी welcome किया जाता है guard of honor देखने के लिए लोग कई जो tourist होते हैं आप और हम जैसे लोग देखने के लिए जाते हैं अलग अलग जगे पर वकिंगम पैलस में होता है इसराइल में होता है यूएस में वाशिंटन डी सी में जो है वो मेमोरियल्स के बाहर होता है तो दोनों देशों के बीच में क्या क्या चीज़ें डिसाइड हुई उसके क्या क्या हाइलाइट से ओवर आल आपको चीज़ें बताते हैं फिर जो चीज़ें एक्जामिनेशन स्पेसिफिक इंपॉर्टन्ट हैं वो आपको विस्तार में बताई जाएगी So the highlights between both the heads of the state and this visit क्या-क्या था एक तो सबसे पहली चीज़ है जो की हमने headline में भी देखी वो है strategic partnership को एक level से आगे बढ़ाया क्या कैसे बढ़ाया क्या उसमें क्या-क्या चीज़ें एड हुई ऐसे कौन से agreements है जो एड हुए that is something that we will discuss Visit pyramids आप Egypt गए और pyramids नहीं देखा ये तो वही बात होगे कि दिल्ली आए और इंडिया गेट नहीं देखा तो गीज़ा गए अब्दल फताल सीसी और इनके द्वारा वहां के state का highest honor जो है वो मोदी जी को दिया गया वोदी जी को उससे नवाजा गया Visit to Heliopolis War Cemetery इसकी importance भी आपको बताएंगे बहुत interesting है Historic Al-Hakim Mosque again a very interesting visit Met noted Egyptian author इन सबसे मिले और Grand Mufti of Egypt यहां तक भी वो गए So these were the things that happened सबसे पहली जो important चीज़ है वो है दोनों देशों के बीच में एक संगठन एक संगठत तरीके से आप आगे बढ़ेंगे जिसको कहा जाता है strategic partnership तो strategic partnership जो है वो set हुई और strategic partnership में उन सारी चीज़ों पे agreement signed हुए जिस पे आज तक काम नहीं हुआ था तो ऐसा क्या हुआ What all was decided in this visit Let's have a look तो partnership document में जिसमें कई सारी चीज़ें आई Multiple things were included Political and security cooperation एक की चीज़ है national security हमेशा याद रखिएगा दो देशों के बीच में जब भी bilateral talks होती है वो कुछ दो तीन important मुद्दों पर होती है बाकी सारे मुद्दे जो है वो ancillary या supporting होते है उसमें से जो पहले या सबसे important दो मुद्दे होते है पहला होता है economic ties यानि की आर्थिक सिती के basis पे आप कैसे साथ एकठे आते हो और दूसरा होता है security cooperation so political and security cooperation followed by that is defense collaboration defense collaboration between both the countries trade and investment ties जैसा मैंने आपको बताया economic ties तो economic ties किसमें डिपेंड करता है trade पे यानि व्यापार पे खरीबने बेशने पे scientific and academic exchanges इस चीज़ पे elevate हुआ और उसके बाद है people to people contacts ये सारी ही चीज़ों में जो सबसे important collaborations हुए है वो पहला हुआ है agriculture and allied sectors इस चीज़ ने इजिप्ट को बहुत परिशान करा था पिछले साल where Egypt had fallen shot of wheat wheat grains, गेहू खतम हो गया वहाँ पे भारत ने immediate तौर पे जब भारत ने wheat के exports ban करे होंगे शायद आपको याद होगा last year हमने Egypt को immediate emergency तौर पे SOS तौर पे जो है Egypt food range भेजे थे so agriculture और allied activities पे दोनों देशों के बीच में collaboration बहुत जरूरी था फिर है protection and preservation of monuments जैसा मैंने आपको बताया था इसी type का agreement जो है वो sign हुआ है US के साथ भी जहां मोदी जी परसों थे उनके साथ sign हुआ है सरीके से sign हुआ है कि जितने artifacts और जितनी भी चीज़े भारत से अलग-अलग किसम से illegally जो है So, Modi and LCC discussed further cooperation जहां पे Modi जी ने G20 यानि group of 20 summit में जो November में होने वाला है उसके लिए उनको यहां पर invite करा था The food and energy insecurity ये चीज़ discuss होगी खाने पीने की पूरी दुनिया में बहुत किल्लत है उस चीज़ को लेके discussion होगा और कैसे खाने पीने का production बढ़ाया जाए और दुनिया को food secure food secure globe या land बनाया जाए ये चीज़ आपको बता दे Human Development Index का भी पार्ट है It is one of the SDG Sustainable Development Goal as well as it also forms a part of Human Development Index Climate Change and the need for Global South to have a concerted voice यहनि की एकठे एक आवाज होनी चाहिए Prime Minister extended an invitation to LCC to attend the G20 Summit in New Delhi in September तो यह चीज़ थी Strategic Partnership का Elevation जो की आपको ध्यान रखना है कि किन-किन चीज़ों पे agreements जो है वो sign किये गए दूसरा था उनके राष्टपती द्वारा Modi जी को नवाजा गया Order of Nile Order of Nile जो है Highest State Honor होता है जो की सिर्फ और सिर्फ कुछी लोगों को Head of States को Prince को Raja Maharajaों को दिया जाता है तो जब इनको मिला तो Modi जी के द्वारा किया गया tweet So order of Nile के बारे में अगर आपको बताया जाए It is conferred upon the Head of States जो Head of States है उनके उपर Crown Prince DP के लिए Services को Offer करते है This is the 13th highest State Honor conferred upon the Prime Minister Modi ये 13th Honor है बाकी सारे Honors की भी List यहाँ पर दी हुई है आप बाद में देख सकते हैं इसी PDF को Download करके So I've given the list of all the State Honors which have been conferred upon our Prime Minister आप इसकी List बाद में देख सकते हैं आईए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Modi जी गए Heliopolis जो की एक War Cemetery है He visited Heliopolis War Cemetery इसकी importance जो है वो जानना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है और ये काफी interesting है So his visit tribute to the brave soldiers of India आरतियो soldiers के लिए symmetry यानि कि जो एक graveyard है वो बनाया गया है कहाँ पर? Egypt में क्यों बनाया गया है इसके लिए दो चीजों की importance आपके लिए जानना बहुत जरूरी है ये है symmetry This is a graveyard He offered tributes to the Indian soldiers who fought and laid down their lives in Egypt at the time of the first world war जो पहला world war हुआ था उस time पे भारतियो soldiers जो है वो Egypt की तरफ से या वहाँ पे लड़ रहे थे दूसरे देशों की तरफ के से, के सा तो वहाँ पर जितने भी soldiers ने अपने जान किया हूती दी जो मार्टर हुए जो शहीद हुए उनको वही दफनाया गया तो उनको जो है प्राइम मिनिस्टर ने tribute दिया This is what the प्राइम मिनिस्टर दिए sign the visitor's book at the cemetery that comprises of the heliopolis जहां पे Port Tufik जो है वो है पहला heliopolis जहां पे है memorial and the heliopolis add-in memorial दो memorial है दोनों memorials में इन्होंने state visit करी तो Port Tufik memorial है commemorates 4000 Indian soldiers who died fighting in Egypt and Palestine in the First World War Egypt और Philistine के पहले First World War पहले World War में जो है यहां पर इनको जो है उन्होंने शद्धानजली दी उसके बाद add-in memorial pay tribute to more than 600 men of the Commonwealth forces who sacrificed their lives for add-in during the First World War तो यह जो चीज है यह हुई एक photo मैंने आप लोगों के लिए निकाली है जो की हमें मिली थी और काफी interesting भी आपको लगे Port Tufik कुछ ऐसा दिखता था सन 1957 में This is the Indian War Memorial ऐसे Indian War Memorials पूरी दुनिया में बहुत कम जगे है जिन कंट्रीज ने actually importance दी और इस चीज को support करा कि भारतिय जवान जो है उन्होंने हमारे लिए आकर किसी भी war में चाहे वो पहला विश्वयुद्ध हो दूसरा विश्वयुद्ध हो उसमें fight किया था ऐसे ही एक Indian War Memorial सिंगापुन में भी है INA Army का इसके बारे में आपने शायद सुना हो तो भाष चंद्रबोस की आरमी का वहाँ पे क्योंकि भारतिय जवान शहीद हुए थे इसलिए War Memorial वहाँ भी बनाया गया है तो Port Tufik का एक थोड़ा सा अगरा आपको हिस्ट्री दी जाए तो इसको Port Tufik कहा जाता था called as Suez Port or the Suez Canal Suez Canal आपने सुना होगा आप UPSC Aspirant है और Geography के Mapping में ये चीज़ पढ़ी जाती है तो इसको Port Tufik या Suez Port या Suez Canal कहा जाता है ये कायरो जो की Egypt के राजधानी है उससे काफी दूर पढ़ता है ये चीज़ हुई Memorial destroy हो गया था by retreating Egyptian troops during the Six Day War and it was relocated to Heliopolis War Cemetery जो की Nabil El Vakart Street पे है कायरो में ही है मतलब Suez से काफी दूर है आपको location दिखाते है देखें कायरो यहाँ पढ़ता है ये राजधानी है Egypt की so this entire country is Egypt और ये Suez Canal यहाँ पढ़ता है तो Suez Canal तो है directly आपको पता है ये Indian Ocean से नीचे करेंट करता है It is one of the ways to reach to the Mediterranean Sea तो ये एक तरीका है और काफी दूर पढ़ता है क्योंकि यहाँ पे destroy हुआ इसलिए कायरो में ये बनाया गया It was made तो जरा सी आगर आपको history all बताई जाए तो 6 दिन का war June war 1967 Arab-Israeli war and third Arab-Israeli war तो war हुआ इसराइल के साथ तो तीन देश एक इसराइल के खिलाफ लड रहे थे जिसमें से एक देश Egypt था Egypt, Jordan वगेरा So between Israel and a coalition of Arab states Egypt, Syria and Jordan from 5th to 10th of June 1967 तो ये है देखिए Jordan, Egypt और ये war लड रहे है Syria, ये war लड लड रहे है इसराइल के खिलाफ तो इसराइली war तो खिर बहुत पुरानी है चाहे वो Syria के साथ हो चाहे वो Palestine के साथ हो किसी भी देश के साथ हो तो ये जो चीज है ये आपको पता होनी चाहिए तीसरा जो important event था वो है अलहकीम mosque in Cairo यहाँ पर visit अलहकीम mosque जो है ये जो mosque है ये चौथा सबसे पुराना mosque है काईरो का fourth oldest mosque in Cairo और इस mosque के जरीए वो मिले बहुरा community से बहुरा मुसलमान community है उन से मिले और वहाँ पर उन्होंने अपनी solidarity पोस्ट करी community के साथ तो ग्यारवी सदी का अलहकीम mosque in Cairo जो की the fourth oldest mosque है काईरो में second फातिमीद mosque to be built in the city it was restored with the help of India's दाउदी बहुरा community तो दाउदी बहुरा community जो की भारतिये community है इनके support से इसको restore किया गया था जिन से मोदी जी ने मुलाकात करी so this is the बहुरा community दाउदी बहुरा community के बारे में आपको थोड़ा सा बताया जाए they are a sect of followers of Islam who adhere to the फातिमी इसलाइमी तायबी school of thought they are known to have originated from Egypt and later shifted to Yemen Egypt में originate हुए Yemen shift हुए और उसके बाद finally भारत आए establishing a presence in India in the 11th century तो जो roots हैं वो Egypt से आते हैं फिर Yemen और उसके बाद भारत इस वज़े से इस community के इंडिया के साथ बहुत links है this is a major link between both the countries और ये एक चीज़ है जो की bilateral relations को build कर सकती है यहाँ पे आपको ये बता दो कुछ साल पहले मोदी जी इंडिया की बोरा community में बोरा community के पास जो है अपनी solidarity को प्रस्तुत करने जो है गए थे और उनको काफी हद तक support मिला भी था and last but not the least भई आप Egypt गए हो तो pyramids तो देखोगे सबसे सुन्दर जो है वो pyramidal community है या pyramidal infrastructure है जो वहाँ का best tourist site है और सबसे बढ़िया attracting destination this is one of the most popular attractions of Egypt in fact इसी को देखने के लिए tourist जो है वो Egypt तक जाते है तो आप देख सकते हैं इस तरीके से कुछ दिखते हैं ये pyramids और इसके अंदर mummies होती है अगर आपने देखा हो वो cotton के कपड़े में लिपते होती है क्योंकि Egyptian cotton जो है वो पूरी दुनिया में बहुत famous है it is extremely famous so he met noted Egyptian author Tariq Hegi, businessman Hasan Alam yoga pack practitioners से मिले इन नोगों से meeting करी and again they discussed about global affairs और जब मिला जाता है तो 10 चीजन डिसकस करी जाती है तो अब देखे so इन्होंने photos डाली है मोदी जी ने चाहे वो शौकी इब्राहिम साब हो मुफ्ती ऑफ एजिप उसके बाद ये notable author है इनका आवे हैगी तारिक और yoga को promote करने के लिए so दी नादा आदिल और रीम जपा to make commendable efforts to make yoga popular across Egypt this is what he has done ये रोने करा है और इसके बाद जो है इनकी मुलाकात हुई हसन आनम से जो कि हसन आनम holding company के CEO है तो ये सारी चीज़े हुई जिससे एक solidarity बनती है अगर आप दूसरे देश में जाके उसके businessmen से मिलते हो तो possibly you can attract investment from that country तो FDI investment आती है हमारे देश में yoga को popular करने के लिए तो Modi जी का contribution रहा ही है भरत का contribution रहा है तो antarashटिय सर पे yoga day celebrate करा जाता है 21 June को हाली में celebrate किया गया था तो ये सारी चीज़े हैं ये India की position को antarashटिय सर पे strong करती है फिर आता है bilateral relationship talks between both the countries जो दोनों देशों के बीश में संबंध है it has been in operation since March 1978 and is based on the MFN clause most favored nation clause India was Egypt's fifth largest trading partner in the period पिछले साल अप्रेल से दिसंबर तक Egypt जो है वो पाँचवा सबसे बड़ा व्यापार का partner था it was the 11th largest importer of Egyptian goods fifth largest exporter to Egypt during the same time पाँचवा सबसे बड़ा exporter था Egypt को उसी दौरान उसी टाइम पे since the 1980s there has been four prime ministerial visits from India आखरी विजट थी 1997 में 1997 which was by I.K. Gujaral Dr. Manmohan Singh in 2009 Dar Simba Rao 95 Rajeeb Gandhi in 1985 Egyptian side से सिर्फ Hosni Mubarak आये थे 1982-1983 and again in 2008 तो इस तरीके से जो bilateral visits है वो भी अच्छी रही है they have not been मतलब ऐसा नहीं है कि bilateral visits बिलकुल नहीं रही है तो दोरो देशों के बीश में bilateral visits होना एक अच्छा sign है कि solidarity दिखाता है जैसा मैंने आपको बताया कि तब भी support करा ये एक बहुत बड़ी बात है thus ending a long-pending non-tariff barrier tariff barrier का मतलब होता है taxes taxes या rationing वो चीज़ खतम कर दी इंडिया cleared a shipment of 61,500 metric tons of wheat to Egypt last year 2022 में तो ये solidarity दिखाता है क्यों हमारे relations upgrade नहीं होंगे obviously upgrade होंगे तो ये चीज़ है जो कि आपको ध्यान रखनी है which is a very important landmark decision between both the countries ये भारत ने ऐसा नहीं है Egypt के साथ करा है ये Nepal के साथ भी करा है मालदीव के साथ भी करा है श्रीलंका, बंग्रादेश सारे नेवर्स के साथ ये चीज़ कर रही है अफगानसाम के साथ ये चीज़ कर रही है कुछ लोग recognize करते हैं कुछ लोग नहीं करते हैं तो I hope आपको ये topic पसंद आया होगा इस topic का PDF मिलेगा मेरे टेलेग्राम हंदल आयूश सांही जायस अकाडमी क्यों को सरूर सब्सक्राइब करे ताट वोड बी अल थांक यू सो मच बाइवरीवन टेक केर अल दे बेस Study IQ IAS अब तयारी हुई अफोरडबल